हलो एबरीबन वेलकम टू यू यूर यूटूब चैनल दी कंसेप्ट अपात फॉर सेक्सेस आज हम इस वीडियो लेक्चर में मॉडरन हिस्ट्री के बहुत जादा इंपोर्टेंट टॉपिक गवर्नर जनल एंड बाइस राय ओफ ब्रिटिश इंडिया के बारे में डिसकस कर बारे में जहां पहुदू नेक्स्ट हाफ कुशिण को डिसकस किया जाएगा एक यह बीडियो लेक्चर आपके अपकमींग एक्जाम के लिए बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है चलिए शुरू करते हैं वेरींपॉर्टेंट एंड वेरी इंट्रेस्टिंग बीडियो ल C option Warren Hastings, D option Lord Kenny, तो पहला गवर्नर था बेंगॉल का Robert Clive, B is the correct answer. next question है, who was the first governor general of Bengal, Bengal का पहला governor general कौन था, A option Lord William Benteke, B option Robert Clive, C option Warren Hastings, D option Lord Kenny, तो बेंगॉल का पहला governor general था, Warren Hastings, C is the correct answer. next question है, who was the first governor general of India, भारत का पहला governor general कौन था, A option Lord William Benteke, B option Robert Clive, C option Warren Hastings, D option Lord Kenny, तो भारत का पहला governor general था, Lord William Benteke, A is the correct answer. next question है, who was the last governor general of India, भारत का last governor general कौन था, A option Lord William Benteke, B option Robert Clive, C option Warren Hastings, D option Lord Kenny, केंग, तो थारा सुस्तावन की करांटी के समय, फिर थारा सुस्तावन में, कौबरनर जर्नल की पोस्ट को रिप्लेस कर दिये गया, भारत का बाईसरोई के दौरा, तो लास्ट कौबरनर जर्नल रहा है, भारत का लाड कैंग, D is the correct answer. ब्रिटिश इंडिया का पहला बाइस रहे कौन था तो जैसे हमने बात की 1858 में गवर्नर जर्नल की जगा रिप्लेस कर दिये गया और नहीं पोस्ट का नाम रखा गया बाइस रहे तो जो लास्ट कवर्नर जर्नल था वही पहला 22 रहे बना तो इसका सही अंसर है लॉड कैनिक डी इस दा करेक्ट अंसर नेक्स्ट क्वेशन है ब्रिटिश भारत का अंतिम बाइस रहे कौन था ए उप्शन स्टैफ़र्ड क्रिप्स बी उप्शन लॉड बैवल जो ब्रिटिश भारत का अंतिम बाइस रहे रहा है यानि 1947 तक वो था हमारा लॉड माउट बेटन C is the correct answer नेक्स्ट क्वेशन है अजादी के बाद भारत का पहला गवर्नर जर्नल कौन था A उप्शन स्टैफ़र्ड क्रिप्स B उप्शन लॉड बैवल C उप्शन लॉड माउट बेटन D उप्शन सीर आर राजा गोपालाचारी तो अजादी के बाद भारत का पहला गवर्नर जर्नल बना था लॉड माउट बेटन ही C is the correct answer नेक्स्ट क्वेशन है वो वास दा फर्स्ट और आउनली अजादी के बाद भारत का पहला और एक मातर गवर्नर जर्नल कौन बना जो भारती है था अजादी के बाद एक मातर और अन्तिम भारती गवर्नर जर्नल बना था C is the correct answer किस एक्ट के अंतरगत जो गवर्नर जर्नल था बेंगोल का उसको गवर्नर जर्नल ब्रिटिश इंडिया बनाया गया A option Charter Act 1833 B option Charter Act 1833 A था 1813 B था 1833 C था 1793 और D none of these तो वो Charter Act था 1833 जिसके अंतरगत जो गवर्नर जर्नल था बेंगोल का उसे गवर्नर जर्नल ब्रिटिश इंडिया बनाया गया B is the correct answer Next question है Who introduced the Doctrine of Laps Policy Doctrine of Laps Policy को किसने introduce किया था यानि की हडप निती को कौन लेके आया था A option Lord Alhaji B option Lord Bellesley C option Lord Kenning D option Lord Minto 1 तो हडप निती को introduce करने वाला था Britishers Lord Alhaji A is the correct answer Next question है The Doctrine of Laps Policy was introduced in which year जैसे कि हमने डिसकेस किया कि हडप निती को introduce किया था Lord Alhaji ने इस हडप निती के अंसार जिस भी राजा का आगे कोई भी बंशस या पुत्तर नहीं है तो उस रियासत पे कबजा हो जाएगा अंग्रेजी सासन का और वो राजा है उसे गोद लेने का अधिकार भी नहीं है तो Doctrine of Laps Policy को कब लाया गया A option 1848, B option 1849, C option 1850, D option 1851 तो Doctrine of Laps Policy को introduce किया गया था 1848 में A is the correct answer Next question है The Doctrine of Laps Policy was introduced in which princely states of India सरप्रथम जो हडपनिती थी लौडल हौजी की उसको किस रियासत में लागू किया गया या कौन सी ऐसी रियासत है जिसको सबसे पहले कब जाया गया हडपनिती के अंसार A option भगाट, B option हैदराबाद, C option सतारा, D option none of these तो वो पहली princely रियासत थी जिसको Doctrine of Laps Policy के अंतरगत हथिया गया वो थी सतारा C is the correct answer Next question है The Doctrine of Laps Policy was abolished by whom? जो हडपनिती थी उसको खतम किस ने किया था? A option Lord Bellesley, B option Lord Hodge, C option Lord Auckland, D option Lord Canning तो Doctrine of Laps Policy को खतम करने वाला 22 राय गवर्नेर जर्नल था Lord Canning D is the correct answer Next question है The Doctrine of Laps Policy was abolished in which year? जैसे कि हमने डिसकोस किया कि Lord Canning ने हडपनिती को खतम किया था तो यहाँ पे question है कि वो किस बर्ष खतम किया गया? A option 1856, B option 1857, C option 1858, D option 1859 तो Doctrine of Laps Policy को खतम किया गया था 1859 में D is the correct answer Next question है Subsidory Alliance System was introduced by whom? Subsidory Alliance System को किसके दोरा शुरू किया गया? A option Lord Hodge, B option Lord William Penteke, C option Lord Canning, D option Lord Wellesley तो Subsidory Alliance System को introduce करने वाला जो Governor General था, Bengal का उसका नाम था Lord Wellesley D is the correct answer Next question है The Subsidory Alliance System was introduced in which year? जैसे कि हमने डिसकस किया Subsidory Alliance System को introduced किया था Lord Wellesley ने तो किस वर्स introduced किया गया? A option 1793, B option 1798, C option D option 1820, D option 1835 तो Subsidory Alliance System को introduce किया गया था 1798, 1798 में B is the correct answer Next question है The Subsidory Alliance System was firstly introduced in which princely state? जो Subsidory Alliance System था सरप्रथम किस रियासत पे इंट्रोड्यूस किया गया? या लागू किया गया? A option सतारा, B option कैलकटा, C option है आप्शन, हैदराबाद, D option भगाट तो Subsidory Alliance System को सबसे पहले लागू करने वाला था निजाम आफ हैदराबाद, यानि हैदराबाद रियासत में सबसे पहले लागू किया गया C is the correct answer Next question है In which year, the capital of British India was transferred from Calcutta to Delhi किस बर्च ब्रिटिश भारत की राजधानी कैलकटा से दिल्ली ट्रांसफर कीगी? A option 1905, B option 1907, C option 1911, D option 1921 तो ब्रिटिश भारत की राजधानी कैलकटा से दिल्ली बनाएगी थी 1911 में C is the correct answer Next question है Who had transferred capital of British India from Calcutta to Delhi in 1911? जैसे कि हमने डिसकस किया कि ब्रिटिश भारत की राजधानी कैलकटा से दिल्ली 1911 में बनाएगी तो यहाँ पे question पूछा गया कि Who had transferred? वो transfer करने वाला 22 रहे कौन था? A option Lord Karjan B option Lord Harding A2 C option Lord Reading D option Lord Chelmsford तो उस Governor General का नाम है Lord Harding A2 B is the correct answer Lord Harding A2 ने भारत की राजधानी प्रिटिश भारत की राजधानी कैलकटा से दिल्ली 1911 में बदल थी Next question है The Sati system was banned by which Governor General? जो Sati प्रता थी उसके उपर प्रतिबंद किस Governor General ने लगाया था? A option Lord William Bentick B option Lord Auckland C option Lord Harding A1 D option Lord Kenney तो Sati प्रता प्रतिबंद लगाने वाले Governor General का नाम है Lord William Bentick A is the correct answer Sati प्रता के बारे में बात करें तो इसके उपर बैन लगाया गया था 1829 में सती प्रता के अंतरगत जब भी किसी महिला के पती की मृत्ति हो जाती थी तो इस प्रता के अनुसार उस पती की चिता में पतनी को भी जला दिया जाता था तो ऐसी प्रता को अंग्रेज जोने बंद किया था वो अंग्रेज था Lord William Bentick Next question है Who helped the British government to ban the Sati system in India इन मेंसे कौन सा ऐसा भारती है जिसने प्रिटिश सरकार की मदद की थी सती प्रता को बंद करने में A option राजा राम मोहन राए B option ईश्वर चंदर विद्या सागर C option दयानन सरस्वती D option केश्व चंदर सेथ तो वो भारती थे राजा राम मोहन राए जी ब्रह्मो समाज के संस्थापक जिनों ने सती प्रता को बंद करवाने में अंग्रेजी सरकार की मदद की थी A is the correct answer Next question है Who helped the British government to introduce the Biddo Remarriage Act किस भारतीय ने British सरकार की मदद की थी Biddo Remarriage Act यानि बिदवा पुनर विवा को लाकू करने के लिए A option राजा राम मोहन राए B option ईश्वर चंदर विद्या सागर C option दयानन सर्स्वती D option केशव चंदर से तो वो भारतीय थे ईश्वर चंदर विद्या सागर जी जिनोंने मदद की थी अंग्रेजी सरकार की बिदवा पुनर विवा को लागू करने के लिए B is the correct answer Next question है The Sati system was banned in which year in India Sati प्रता को किस बर्ष भारत में बंद कर दिया गया A option 1828 B option 1829 C option 1830 D option 1831 तो Sati प्रता को बैंद किया गया था Lord William Pantic के दोरा With the help of राजा राम मोहन राए 1829 में B is the correct answer Next question है The Biddo Remarriage Act was introduced in which year in India जो बिदवा पुनर विवा था उसको किश बर्ष भारत में लागू किया गया A option 1854 B option 1855 C option 1856 D option 1857 तो जैसे कि बिदवा पुनर विवा को लागू किया गया किसकी मदद से इश्वचंदर विद्यसागर की मदद से और इसको लागू किया गया था 1856 में C is the correct answer Next question है The 1857 revolt of India was happened during the period of which Governor General of India जो ठारा सुस्तावन की करांती है भारत की वो किस Governor General के समय काल के दोरान हुई थी A option Lord Haldalhaudji B option Lord Kenny C option Lord Elgin D option Lord William Bentick तो ठारा सुस्तावन की करांती जो हुई थी वो हुई थी Lord Kenny के समय में B is the correct answer Next question है The first Afghan war जो की 1838 से लेके 1842 तक हुआ was held during the period of which Governor General of British India तो पहला Afghan youth किस Governor General के समय काल के दोरान हुआ था A option Lord Elgin B option Lord Hardingay 1 C option Lord Auckland D option Lord William Bentick तो पहला Afghan war जो हुआ था वो हुआ था Governor General था Lord Auckland और इसका decision लिया गया था Auckland House शिमला में तो C is the correct answer Next question है Second Afghan war जो की हुआ था 1888 से 1888 से 1888 सी was held during the period of which Governor General of British India तो दूसरा अफगान यूद किस Governor General के समय काल के दोरान हुआ था A option Lord Mayow B option Lord Litton C option Lord Rippon D option Lord Duffrit तो दूसरा अफगान वार जो हुआ था 1888 से लेके 1888 तक उस समय Governor General या 22 रहते भारत के Lord Litton B is the correct answer Lord Litton Next question है Who prohibited female child infanticide in British India किसने नबजाद छोटी छोटी बच्चीओं की हत्या पे रोक लगाई थी British राज के समय A option Lord Alhaji B option Lord William Benteke C option Lord Cornwallis D option Lord Harding Evan तो child female child infanticide पे उनकी हत्या पे जो प्रदिबंद लगाने वाला Governor General था बो था Lord Harding बन D is the correct answer Next question है Who was the first Secretary of State of British India British भारत का पहला Secretary of State कौन बना था तो जैसे कि हम जानते हैं Government of India Act 1858 आया था थारा सो स्ताबन के रिबोल्ट के बाद After 1857 रिबोल्ट आपका आ गया था Government of India Act 1858 जिसके अंतरगत Governor General की पोस्ट को रिप्लेस किया गया 22 रॉआय से और एक नहीं पोस्ट क्रेट कीगी जिसका नाम था Secretary of State तो पहला Secretary of State कौन बना A option Lord Kenny B option Lord Stanley C option Lord Chalmersford D option John Morley तो पहला Secretary of State बना था Lord Stanley B is the correct answer Next question है The post of Secretary of State was created in British India in which year किस बर्ष जो Secretary of State की पोस्ट ही वो create कीगी British भारत में A option 1856 B option 1857 C option 1858 D option 1859 तो Secretary of State की पोस्ट को create किया गया था Government of India Act 1858 तो इसका correct answer है 1858 C is the correct answer Next question है Which governor journal introduced permanent settlement of Bengal और जमिदारी सिस्टम इस governor journal ने permanent settlement system को Bengal में शुरू किया जिसको जमिदारी सिस्टम भी बोलते हैं तो वो governor journal कौन था A option Lord William Benteke B option Lord Wellesley C option Lord Cornwallis D option Lord Amherst तो वो governor journal था जिसने जमिदारी सिस्टम को इंट्रोडूस किया था वो था Lord Cornwallis C is the correct answer Next question है The permanent settlement of Bengal और जमिदारी सिस्टम वोजे इंट्रोडूस इंट्रोडूस्ट इन स्थियर जो permanent settlement था Bengal का या जमिदारी सिस्टम था उसको किस वर्ष इंट्रोडूस किया था Lord Cornwallis के दौर A option 1793 B option 1798 C option 1820 D option 1833 तो permanent settlement system या जमिदारी सिस्टम को इंट्रोडूस लॉर्ड कॉर्ण वॉलिस के दौरा 1793 में किया गया A is the correct answer Next question है Who was the Governor General of India during the introduction of Charter Act 1833 Governor General भारत का कौन था जब Charter Act 1833 को इंट्रोडूस किया गया A option Lord Mintoven B option Lord Hastings C option Lord William Penteke D option Lord Dalhautji तो Governor General भारत का था जिसके समय Charter Act 1833 आया वो था Lord William Penteke C is the correct answer इसी Act के अंतरगत Governor General of India की पोस्ट को क्रेट किया गया था C is the correct answer Next question है Who was the Governor General of India during the issuing of Boots Dispatch in 1854 भारत का Governor General कौन था जब Boots Dispatch को इशू किया गया 1854 में Boots Dispatch जो की Education के Reform से रलेटर था Educational Reform से रलेटर था तो जब Boots Dispatch को इशू किया गया भारत में तो समय Governor General का और था 1854 में A option Lord Bento 1 B option Lord Hastings C option Lord William Penteke D option Lord Dalhautji तो वो Governor General था आपका Lord Dalhautji D is the correct answer Next question है Who was the Governor General of India during the establishment of PWD Public Working Department भारत का Governor General कौन था जिस समय Public Working Department की नीव रखी A option Lord Minto 1 B option Lord Hastings C option Lord William Penteke D option Lord Dalhautji तो वो Governor General जिसने PWD Department की स्थापने की थी बो था Lord Dalhautji D is the correct answer Next question है Who was the Governor General of India during the establishment of three universities at Calcutta, Bombay, Madras in 1857 भारतिय Governor General कौन था जिसने तीन यूनिवस्टी की स्थापना की एक Calcutta में दूसरी Bombay में Madras में और तीनों की तीनों की स्थापना 1857 में की तो A option है Lord Canning B option है Lord John Lawrence C option Lord William Bantic D option Lord Dalhautji तो वो Governor General जिसने इन तीनों यूनिवस्टी की स्थापना की थी वो था Lord Canning A is the correct answer Next question है Who was the Governor General of India during the abolishment of East India Company and powers transferred to British Crown भारत का Governor General कौन था जब East India Company को भारत में खतम कर दिया गया और जो powers थी वो transfer British Crown को कर दी गई A option Lord Canning B option Lord John Lawrence C option Lord William Bantic T option Lord Dalhautji 1855 की करांती के बाद British East India Company का राज जो था वो खतम हो गया तो 1858 के Act के अंतरगत powers को transfer British Crown को कर दिया गया उस समय जो Governor General या बाइसरोय बना था वो था Lord Canning A is the correct answer Next question है High courts were established at Calcutta, Bombay and Madras in 1865 during the time of which बाइसरोय? तीन हाई courts की स्थापना कीगी Calcutta, Bombay and Madras में 1865 में उस समय बाइसरोय कौन था A option Lord Canning B option Sir John Lawrence C option Lord William Bantic D option Lord Dalhautji तो वो बाइसरोय था Sir John Lawrence B is the correct answer Next question है Which Governor General introduced Electric Telegraph System in India in 1851 इस Governor General ने Electric Telegraph System शुरू किया भारत में 1851 में A option Lord Canning B option Sir John Lawrence C option Lord William Bantic D option Lord Dalhautji तो Electric Telegraph को भारत में इंट्रोड़ूस करने वाला Governor General था Lord Dalhautji 1851 में किया गया था Introduce D is the correct answer Next question है Which Governor General Proutin railway system and postal stamps in India इस Governor General ने भारत में railway system को लाया और postal stamps को भारत में इंट्रोड़ूस किया तो वो Governor General कौन था A option Lord Canning B option Sir John Lawrence C option Lord William Bantic D option Lord Dalhautji तो वो Governor General था जिसने railway system को इंट्रोड़ूस किया साथ ही साथ postal stamps को भारत में इंट्रोड़ूस किया उसका नाम था Lord Dalhautji D is the correct answer Next question है Which Governor General introduced civil services in India किस Governor General ने भारत में civil services को इंट्रोड़ूस किया A option Lord Canning B option Lord Cornwallis C option Lord William Bantic D option Lord Dalhautji तो civil services को भारत में इंट्रोड़ूस करने वाला Governor General है Lord Cornwallis B is the correct answer और Lord Cornwallis को Father of Civil Services of India भी कहा जाता है B is the correct answer Next question है Which Vice-Roy was elected as Governor General of India after the partition of India and Pakistan किस Vice-Roy को भारत का Governor General looked किया गया जब भारत और पाकिस्तान अलग हो गये थे A option Lord Reading B option Lord Irvin C option Lord Lilithko T option Lord Mountbaton तो वो अजादी के बाद भारत का पहला Governor General बना था Lord Mountbaton T is the correct answer Next question है Who was the only Vice-Roy to be murdered in office by Shere Ali Khan in Underman in 1872 कौन सा एकमातर ऐसा Vice-Roy था जिसको उसके office के समेकाल के दौरान ही Shere Ali Khan ने Underman में 1872 में हत्या कर दी थी तो A option Lord Mayo की B option Lord Litton की C option Lord Rippon की D option Lord Dufferin तो वो एकमातर बाद बाद भाद रए है जिसकी हत्या उसके समेकाल में ही कर दी गी थी Shere Ali Khan के दौरा वो था Lord Mayo A is the correct answer Next question Who was the Vice-Roy of India during establishment of statistical survey of India भारत का बाइसराय कौन था जब statistical survey of India की स्थापना की गी A option Lord Mayo B option Lord Litton C option Lord Rippon D option Lord Dufferin तो भारत का बाइसराय था जब statistical survey of India की स्थापना की गी वो था Lord Mayo A is the correct answer Next question है Who was the Vice-Roy of India during the establishment of Department of Agriculture and Commerce भारत का बाइसराय कौन था जब Department of Agriculture and Commerce की स्थापना की गी क्रिशी का भिवाग और बानीचे की भिवाग की स्थापना की गी उससे में भारत का बाइसराय कौन था A option Lord Mayo B option Lord Litton C option Lord Rippon D option Lord Dufferin तो बाइसराय का नाम है Lord Mayo A is the correct answer Next question है In 1872 Lord Mayo the Vice-Roy of India was assassinated in which place of India 1872 में Lord Mayo जो की भारत का बाइसराय था उसको उसकी हत्या कर दी गी भारत के कि स्थान पे A option Delhi B option Calcutta C option Madras D option Port Blair तो उसकी हत्या की गी थी अंडमान के Port Blair में शेर अलिखान के द्वारा D is the correct answer Next question है The title of Raya Bahadur Khan Bahadur Began to be conferred to Indians During ruling period of which Vice-Roy कुछ उपादियां थी जैसे के Raya Bahadur, Khan Bahadur ये उपादियां भारतियों को देना शुरू किया था A option Lord Mayo B option Lord Litton C option Lord Rippon D option Lord Dufferin तो वो बाइस राय था जिसने राय बहादुर और खान बहादुर जैसे उपादियों को भारतियों को देना शुरू किया था वो था Lord Litton B is the correct answer Next question है The first Delhi दरवार of 1877 was organized during the period of which Viceray 1867 में पहला दिल्ली दरवार आयोजित किया गया उस समय बाइस राय कौन था A option Lord Mayo B option Lord Litton C option Lord Rippon D option Lord Dufferin तो उस समय भारत का पहला बाइस राय था जब पहला दिल्ली दरवार लगा था 1867 में Both are Lord Litton B is the correct answer Next question है The Vernacular Press Act and the Arms Act were enacted into laws by which Viceray of India Vernacular Press Act और Arms Act को लागू करके कानून बना दिया गया किस Viceray के समय काल के दरान Vernacular Press Act 1878 में है Arms Act भी 1878 में है इन दोनों Act को कानून बनाया गया किस Viceray के दरा A option Lord Mayo B option Lord Litton C option Lord Rippon D option Lord Dufferin तो इसका correct answer है Lord Litton B is the correct answer Next question है Which Viceray formed Stretchy Commission to deal with the outcome of famines किस Viceray ने एक कमीशन बनाया जिसका नाम था Stretchy जो की डील करता था जो भी सूखे की समस्या थी उनके साथ Simple सी बात है 1876 और 77 में भारत में सबसे बड़ी प्रावलम आई थी फहमाईन की सूखे की तो उस प्रावलम से निप्टने के लिए 22 राय ने एक कमीशन बनाया जिसका नाम रखा Stretchy Commission तो इस कमीशन को बनाने वाला बाइस राय कौन था A option Lord Mayo, B option Lord Litton, C option Lord Rippon, D option Lord Dufferin तो उस समय 22 राय था या जो 22 राय जिसने Stretchy Commission को बनाया वो था Lord Litton B is the correct answer Next question है Which Vice-Roy of India lower the qualifying age for civil services examination from 21 to 19 किस बाइस राय ने जो civil service को exam करने की age थी Indians के लिए वो कम कर दी 21 से 19 A option Lord Mayo, B option Lord Litton, C option Lord Rippon, D option Lord Dufferin तो 22 राय जिसने civil service examination की age भारतियों के लिए 21 से कम करके 19 कर दी थी वो था Lord Litton B is the correct answer Next question है The Vice-Roy who has been called as father of local self-government in India किस बाइस राय को भारत में father of local self-government कहा जाता है A option Lord Mayo, B option Lord Rippon, C option, sorry B option Lord Litton, C option Lord Rippon, D option Lord Dufferin तो father of local self-government बाइस राय कहा जाता है Lord Rippon को C is the correct answer Last question है Part 1 का First factory act was passed by which बाइस राय अफ इंडिया पहला factory act किस बाइस राय के दौरा पास किया गया पहला factory act 1881 में लाया गया और इसको पास करने वाला बाइस राय कौन था A option Lord Mayo, B option Lord Litton, C option Lord Rippon, D option Lord Dufferin तो first factory act को पास करने वाला बाइस राय था Lord Rippon जिसने 1881 में इस act को पास किया C is the correct answer तो इस तरह से इस वीडियो लेक्चर में हमने Part 1 के बारे में डिसकस किया Part 1 में 53 questions को डिसकस किया गया उमीद है आपके लिए बहुत ही जादा helpful रहेंगे ये question वीडियो लेक्चर पसंद आया है वीडियो लेक्चर को like करें अपने valuable comment करें जादा से जादा इस वीडियो लेक्चर को share करें और आपके अपने channel The Concept को subscribe करें Thank you Jai Hind Jai Bharat